Hey guys, welcome back to amplifier connection. तो गाइज कैसे हो? आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं भाई अपने mono stereo 2.1, 4.1 और 5.1, 6.1 जो जितने भी इस टाइप के Amplifier होते हैं या फिर Amplifier बोर्ड होते हैं, इनका क्या मतलब होता है, ये किस तरीके से काम करते हैं, तो ये सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में थोड़ा सा डिस्कस करने वाले हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आएगी तो भाई वीडियो को ठोक दो लाइक, और जो नए बंदे आ रहे हैं वो कर लो चैनल को सब्सक्राइब। तो चलिए वीडियो को हम करते हैं शुरू। तो गाइस इनमें जो सबसे पहला नंबर आता है वो आता है हमारा Mono चैनल का। तो Mono channel Amplifier होता है या फिर Mono channel Amplifier का कोई सर्किट बोर्ड अगर हम ले रहे हैं मार्केट से या कहीं से भी, तो Mono का मतलब क्या होता है? तो देखो, अगर इसकी फुल डिटेल पे अगर मैं जाऊंगा तो वो मैंने एक वीडियो पहले डाल रखी है अपने चैनल पे, तो आप उसको जाके देख सकते हो फुल अगर आपको देखनी है तो। तो मोटा मोटा फिर भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि क्या होता है। तो जो Mono हमारा होता है, Mono या Stereo होता है, ये हमारी एक साउंड होती है, Mono साउंड होती है, Stereo साउंड होती है। तो उसमें साउंड का इफेक्ट होता है, Mono होता है या Stereo होता है। तो इसमें जो अपना इफेक्ट रहेगा वो रहेगा Mono साउंड का, ठीक है गाइज। यहाँ पे गाइज साउंड से मतलब ये है कि भाई मान लो कोई भी हम सॉन्ग रिकॉर्ड कर रहे हैं या गाना रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो उसके अंदर जो माइक होता है जिससे हम कोई एक गाना रिकॉर्ड करते हैं, तो मान लो अगर हम उधर एक माइक से ही गाने को रिकॉर्ड कर रहे हैं तो वो हमारा Mono साउंड रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो हमारा सिंगल channel Amplifier होता है वो एक Mono साउंड जो होता है वो हमें देता है। यानी कि अगर हम सीधे सीधे शब्दों में कहें तो ये कह सकते हैं कि जो हमारा Mono amplifier होता है वो सिंगल चैनल होता है। तो मेन चीज़ तो हो गई ये। अगर हम Amplifier की इधर बात कर रहे हैं कि भाई Mono amplifier, तो ज़्यादातर लोग ये सोचते हैं कि भाई Mono जो Amplifier होता है वो होता है स्पेशल सबवूफर के लिए। तो ये बात भी काफ़ी हद तक सही है, क्योंकि जो Mono amplifier है तो वो एक तरीके की साउंड इफेक्ट देता है। तो उसके अंदर हमें सबवूफर के अंदर से क्या चाहिए, हमें खाली बेस चाहिए होती है। तो जो Mono amplifier होता है उस पर क्या होता है, हम लो पास फिल्टर लगा देते हैं। तो लो पास फिल्टर लगाने से क्या होगा कि जो हमारा Mono amplifier बोर्ड है उसके अंदर से खाली हमें बेस मिलेगी। दूसरी चीज़ एक और भी सोचते हैं बंदे, वो भी मैं इसके अंदर आप लोगों को कुछ समझाना चाहूँगा कि जो Mono amplifier होता है उसके अंदर से बेस ही निकलती है। ऐसा नहीं होता भाई। अगर आप किसी Mono amplifier पे या Amplifier बोर्ड पे जब तक आप लो पास फिल्टर नहीं लगाओगे तो उसके अंदर से खाली बेस बेस नहीं आएगी, उसके अंदर से आपकी सारी फ्रिक्वेंसी जाएंगी जो होती हैं लो, मिड और हाई, जितनी भी फ्रिक्वेंसी होती हैं वो सारी आपको मिलेंगी Mono amplifier से भी। लेकिन अगर उसके अंदर एलपीएफ लगा हुआ है और आप उसको एलपीएफ के थ्रू चला रहे हो तो फिर आपको जो हमारी होती है लो फ्रिक्वेंसी होती है वो आपको मिलेगी, यानी कि बेस आपको उसके अंदर से मिलेगी।
तो mono जो amplifier होता है वो ज़्यादातर हमारा बेस के लिए ही यूज किया जाता है, ठीक है। और एक चीज़ होती है मान लो Stereo, तो Stereo मैं अभी बताने वाला हूँ आप लोगों को भाई Stereo क्या होता है, ठीक है। तो गाइज अब नंबर है Stereo का। तो Stereo जो होता है गाइज हमारा Amplifier या फिर बोर्ड, सर्किट बोर्ड, तो उसमें क्या होता है कि उसके दो चैनल हो जाते हैं। मान लो Mono था, Mono के अंदर हमारा एक चैनल था, एक ही चैनल से हमें आउटपुट मिल रही थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे Stereo है तो Stereo हमारा दो चैनल हो गया। तो ये ये ही नहीं है कि पावर पावर का फ़र्क नहीं होता यहाँ पे कि भाई पावर हमें दो चैनल से पावर मिल रही है, बस एक फ़र्क यही नहीं होता, यहाँ पे साउंड का भी फ़र्क होता है। जैसे मैंने बताया पहले आपको कि भाई साउंड होती है, जैसे Stereo साउंड हो गया, Mono साउंड हो गया, तो इसके अंदर हमारा साउंड का पूरा पूरा फ़र्क पड़ता है। आप जब कोई भी सॉन्ग सुन रहे हो तो उसके अंदर भी आपको एक अलग ही मतलब ये दिखेगा कि हाँ भाई कुछ अलग चीज़ बज रही है। Mono है उसके अंदर एक तरीके की साउंड मिलेगी, Stereo है तो उसके अंदर मतलब डायरेक्शन चेंज हो जाएंगी, अलग-अलग डायरेक्शन से अलग-अलग म्यूजिक आपको फील करने को मिलेगा। एक तो हो गया ये। दूसरी चीज़ ये है कि इसके अंदर पावर बढ़ जाती है, यानी कि मान लो हमारा Mono है, Mono के अंदर क्या होगा, मान लो 200 वोट का Mono है तो 200 वोट जो रहेगी वो सिंगल चैनल से ही हमको मिलेगी, ठीक है। और अगर मान लो Stereo है 200 वोट, तो उसके अंदर क्या होगा, अलग-अलग चैनल से 100-100 वोट निकल के आएगी, यानी कि 100 वोट अलग चैनल से निकलेगी, 100 वोट अलग चैनल से निकलेगी। तो ये चीज़ होती है। तो ये काम होता है हमारा Stereo का कि भाई जो साउंड इफेक्ट है वो अलग-अलग हो जाएगा और जो पावर है वो बट जाएगी। कई बंदे सोचते हैं कि भाई Mono जो बोर्ड होता है, Mono जो Amplifier होता है वो ज़्यादा पावरफुल होता है, तो ये बात बिल्कुल सही है। जो Mono amplifier होता है वो ज़्यादा पावरफुल होता है क्योंकि उसके अंदर से सिंगल चैनल से ही हमें आउटपुट मिल रही है, जबकि जो हमारा Stereo होता है उसके अंदर जो पावर है वो बट जाती है अलग-अलग चैनल में। तो ये चीज़ होगी हमारी Stereo की। तो Stereo का हम यूज़ कैसे करते हैं? Stereo का यूज़ करते हैं भाई साउंड इफेक्ट को सुनने के लिए, अच्छा सुनने के लिए, मतलब अच्छा लगे, फील हो कुछ, तो इसलिए Stereo का हम यूज करते हैं। और अगर धूम धड़ाका सब कुछ हिलाना है, सबवूफर यूज करना है, खाली बेस ही निकलवानी है, तो उसके अकॉर्डिंग हम यूज करते हैं Mono channel Amplifier या फिर Mono जो बोर्ड होता है, अगर आपको यूज करना है तो मतलब खुद बनाना है तो उसके अंदर Mono जो बोर्ड होता है वो हम यूज करते हैं। तो उसके बाद आता है गाइज अपना 2.1 या फिर 3.1, 4.1, तो उनका भी मैं आपको समझाने वाला हूँ अभी, या फिर हम कह सकते हैं multi channel, ठीक है। तो multi channel जो Amplifier होते हैं गाइज, इनके अंदर क्या होता है कि इनके अंदर जैसे थ्री चैनल हो गया, फोर चैनल हो गया, फाइव चैनल हो गया, ऐसा कुछ करके हमारे Amplifier होते हैं। तो इनका यूज कैसे होता है वो भी मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो गाइज इनका यूज ज़्यादातर वहाँ पे होता है जहाँ पे हमारे ज़्यादा स्पीकर्स यूज होते हैं, ठीक है। जैसे मान लिया कि फोर channel Amplifier है हमारा, ठीक है, तो उसके अंदर हम चार जो स्पीकर होते हैं वो आसानी से यूज कर सकते हैं। और जहाँ पे ओम का लफड़ा हो जाता है ना, मतलब ओम जो होता है वो Amplifier के अंदर बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि सिंगल चैनल और टू चैनल में क्या होता है कि बंदे जब ज़्यादा स्पीकर यूज करते हैं तो उसमें दिक्कत ओम मैचिंग की रहती है कि मान लो हमारा कोई Amplifier है फोर ओम का, एट ओम का, तो वहाँ पे बंदे क्या करते हैं, या तो पैरेलल वायरिंग करेंगे या फिर सीधी सीधी सीरीज करेंगे, ऐसे करके करते हैं। तो उसमें क्या होता है कि वायरिंग मतलब ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होता है, फिर multi channel जो Amplifier होते हैं उनका यूज किया जाता है सीधे सीधे कि भाई पर चैनल इतने ओम पे इतनी आउटपुट मिलेगी, ठीक है। मान लो चार चैनल का Amplifier है तो वहाँ पे आपको लिखा मिलेगा कि भाई फोर ओम पे एक चैनल पे आपको इतनी वोट मिलेगी, जितनी वोट का मतलब Amplifier है सौ वोट का, दो सौ वोट का, चार सौ वोट का, जितना भी है, तो वहाँ पे आपको पूरा पूरे तरीके से मेंशन्ड मिलेगा कि भाई हाँ ये चैनल फोर चैनल है और पर चैनल आपको चार सौ वोट मिलेगी फोर ओम पे। तो वहाँ पे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड वायर जो वायरिंग होती है वो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं रहती है। तो वहाँ पे multi channel Amplifier का हमारा यूज होता है। तो उसके बाद क्या होता है गाइज, उसके बाद आता है हमारा 2.1, 4.1, 3.1, 5.1 या फिर Surrounding जो साउंड होता है वो हमारे Amplifier आते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल तरीके के Amplifier होते हैं, क्योंकि जैसे 2.1 होता है ये हमारे ज़्यादातर home theater जो सिस्टम होते हैं उनमें यूज किया जाता है, जैसे घर के लिए हो गया, ठीक है, तो वहाँ पे 2.1 या 4.1 का यूज़ कर लेते हैं। 5.1, 7.1 ये जो होते हैं ये फिर आ जाते हैं डोल्बी एटमोस वगैरह में, जो डोल्बी सिस्टम होते हैं Surrounding साउंड वगैरह के लिए। तो ये कुछ इस तरीके के जो Amplifier होते हैं वो ज़्यादा प्रोफेशनल हो जाते हैं। और इन एम्पलीफायरों का अगर हैवी एम्पलीफायर्स हैं तो इनका यूज ज़्यादातर जो थिएटर्स होते हैं, मॉल वगैरह होते हैं जहाँ पे मूवीज़ देखने जाते हैं लोग, वहाँ पे इनका ज़्यादातर यूज होता है, ठीक है। तो जैसे अपना 2.1 हो गया, तो इसमें क्या होता है 2.1 में, 2.1 में होता है कि भाई दो आपके स्पीकर रहेंगे, एक सबवूफर रहेगा, ठीक है। 4.1 हो गया, चार आपके स्पीकर रहेंगे, एक सबवूफर रहेगा। 5.1 में क्या होगा कि 5.1 जो रहेगा उसमें फिर जैसे Surrounding साउंड होती है ना वो आ जाती है, और उसमें चार स्पीकर रहेंगे, एक बीच में स्पीकर रहेगा आपका और एक जो हमारा बेस है वो रहेगा। तो इस तरीके से हमारे काम करते हैं। और जो डोल्बी वगैरह के जो सिस्टम होते हैं उनका भी यही हिसाब किताब होता है, वो फिर ज़्यादा प्रोफेशनल तरीके से यूज़ किए जाते हैं। उनकी डायरेक्शन जो होती है वो भी देख के लगाने पड़ते हैं भाई किस डायरेक्शन में कौन सा स्पीकर हम लगा रहे हैं। और वहाँ पे जो ये आ, हमारी साउंड होती है, इस साउंड को काफ़ी जो मल्टीपल माइक होते हैं उनसे रिकॉर्ड किया जाता है। <clears throat> मान लो जैसे मूवीज होती हैं उनके अंदर अलग अलग चीज़ों के, मान लो कहीं से कुछ कोई गिलास गिर गया या कोई कांच टूट रहा है, ऊपर से हेलीकॉप्टर जा रहा है, साइड से गाड़ी आ रही है, तो जो उनकी साउंड है उनको अलग अलग माइक से रिकॉर्ड किया जाता है और उनको फिर स्पीकर्स में मतलब वही इफ़ेक्ट लाने के लिए अलग अलग चैनल के अलग अलग तरीके से मतलब वो चीज़ें आपको मतलब प्योर ये सुनाई दे कि हाँ वहाँ पे कुछ गिरा, तो आपको मतलब ये लगेगा हाँ इतनी दूर उस उस जगह पे कुछ ये चीज़ गिरी है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं डोल्बी जो साउंड सिस्टम होते हैं ना, Surrounding साउंड वगैरह होते हैं, तो उसमें ये सारी चीज़ें होती हैं। तो आपको मोटा मोटा समझाने की कोशिश की है, उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है ना भाई, तो कमेंट कर डालो यार, कमेंट में देखते हैं भाई किस किस को समझ नहीं आया। भाई जिसमें दिमाग है ना वो तो बंदा समझ ही गया होगा, बाकी जिसमें बिल्कुल ही नॉलेज नहीं है इन चीज़ों की उसकी मैं कुछ कह नहीं सकता। ठीक है दोस्तों, तो ये थी वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गई होगी। तो गाइज मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।